अगर आप देखेंगे झूले में आपने कुछ टंगा दिया, झूमर है, तो बेबी जो है उसको देखता ही रहेगा। Hello My Dear Parents, आज हम बात करेंगे बेबी माइलस्टोन के थर्ड मंथ के बारे में। ये एक ऐसा मंथ है जिसमें कि बेबी में आपको बहुत ज़्यादा चेंजेस दिखने वाले हैं और बहुत ही प्यारे प्यारे मोमेंट आपको दिखने वाले हैं जो वन और टू मंथ में आपने अभी तक ऑब्जर्व नहीं किए थे, वो आपको सारी चीज़ें इस मंथ में दिखने वाली हैं। वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव हो सकता है आपके लिए और आपके बेबी के लिए, तो वीडियो का एंड तक ज़रूर देखिएगा। मैंने अपने चैनल पे ऑलरेडी वन मंथ और टू मंथ के माइलस्टोन की वीडियो अपलोड की हुई है। अगर आपने वीडियो वो अब तक नहीं देखी है तो आप वो भी देखिएगा, आपको बहुत अच्छा लगेगा। और इसमें मैं आपको सारे मंथ वाइज वीडियो अपलोड करने वाली हूँ। तो, तो अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा लें, जिससे कि मेरे आने वाले सारे नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलते रहें। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले नंबर पर माय डियर फ्रेंड्स बात करते हैं बेबी के वेट की। बेबी का वेट इस मंथ में 4.7 केजी से लेकर 6.9 यानी कि 7 किलो तक हो सकता है, जो कि नॉर्मल है। नेक्स्ट नंबर पर माय डियर फ्रेंड्स जो है बेबी का फेस रिकॉग्नाइजेशन। बेबी जब भी किसी को देखता है तो अब बेबी उसको पहचानने लगता है। बेबी जिसको अक्सर देखता रहता है या फिर जिसकी आवाज़ें सुनता रहता है या फिर हम कह सकते हैं किसी सॉन्ग या किसी चीज़ के, उस पे बेबी आपको मुस्कुराता हुआ देखने को मिल सकता है, क्योंकि बेबी जो है इस टाइम पे पहचानना और सुनने की जो पावर है वो बढ़ जाती है। तो बेबी जो है उस जिस साउंड को बहुत ज़्यादा पसंद करता है उस साउंड पे कई बार मुस्कुराता भी है। ये अगर आप बात करें कि अगर आप बेबी से बार बार बात करते हैं और आप जिस तरीके से बात करते हैं उसको बहुत अच्छा लगता है, तो बेबी आपकी तरफ ही देखने लगता है। या फिर अगर बात आप देखेंगे कहीं से आपने गाना चलाया हुआ है इस साइड से, तो बेबी जो है उधर ही टर्न करके ऐसे देखने लगता है और काफ़ी देर तक देखता रहता है। इस मंथ में आप ये भी ऑब्जर्व कर सकते हैं कि बेबी जो है कई बार आप जैसे उससे बात कर रहे हैं, उसे देख रहे हैं, तो बेबी अपने ऐसे ऐसे करके हाथ पैर भी हिलाएगा और अपना मुंह ऐसे करके या जीभ को निकाल के मतलब कुछ उससे बात करने की कोशिश करेगा। और इतना अच्छा, मतलब मैं आपको बता नहीं सकती, ये मोमेंट इतना अच्छा होता है, हमें ऐसे लगता है बेबी हमसे बात कर रहा है और एक्चुअल में बेबी जो है बात करने की कोशिश कर रहा होता है। इस मंथ में माय डियर फ्रेंड्स बेबी जो है अपनी गर्दन को भी हल्का हल्का संभालने लगता है, जैसे कि ऐसे उठाएगा अपनी तरफ से, जैसे कि अगर आपने बेबी को ऐसे ले रखा है तो बेबी ऐसे ऐसे करके अपनी गर्दन को उठाएगा और कई बार बेबी जो है अपनी गर्दन को होल्ड भी कर सकता है कुछ सेकंड्स के लिए या कुछ मिनट के लिए। आप ये भी ऑब्जर्व करेंगे कि बेबी जो है किसी किसी चीज़ों को काफ़ी देर तक देखता रहेगा। जैसे कि अगर आप देखेंगे झूले में आपने कुछ टंगा दिया, झूमर है, तो बेबी जो है उसको देखता ही रहेगा, यानी कि उसको ये बहुत अच्छा लगता है। इस इस मंथ में माय डियर फ्रेंड्स अगर आप उसको कोई झुंझुना या कुछ ऐसी चीज़ छोटी सी या बहुत सॉफ्ट सी चीज़ देते हैं तो बेबी अब उसको होल्ड भी कर लेगा और अपने हाथ में ले लेगा। तो माय डियर फ्रेंड्स ये इतने प्यारे प्यारे मोमेंट है, आपको बिल्कुल मिस नहीं करने हैं और अपने बच्चे को ऐसे इंजॉय करने देना है, जैसे कि उसके सामने कुछ टंगा दिया या फिर आपने उसको कुछ टॉय दे दिया। टॉय ऐसा होना चाहिए जो बेबी को हार्म ना पहुंचाए और आप बेबी के पास हो, लेकिन आप इन मोमेंट को मिस ना करें और अपने बेबी के साथ इन मोमेंट को ज़रूर से ज़रूर जो है इंजॉय करें। बेबी अपने हाथों को, फिंगर को मुंह में लेके जाएगा और अंगूठे को भी लेके जाएगा। तो ये बिल्कुल ऐसा नहीं है कि बेबी को आपने इस टाइम पे अंगूठा या हाथ को अगर मुंह में ले लिया और आप ये सोच रहे हैं कि बेबी को अंगूठा चूसने की आदत पड़ गई है। माय डियर फ्रेंड्स, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये एक शुरुआत है, क्योंकि अब हर चीज़ बच्चा जो है अपने मुंह में ले जाने की कोशिश करने वाला है, तो इसीलिए ऐसा होता है। और ये बहुत प्यारा मोमेंट है, उसे करने दें, इस चीज़ के लिए उसे ना रोकें, बहुत नॉर्मल है। मेरे बेबी ने भी ऐसा ही किया था। ये जैसे ही बेबी को आप पीठ के बल ऐसे लिटा देंगे, जब पीठ के बल, तो बेबी अपने हाथ और पैरों को बड़ी तेज तेज से चलाने लगेगा। फ्रेंड्स आप एक और चीज़ देखेंगे, जैसे कि अगर आप अपनी फैमिली में रहते हैं और आ, आपका जो बेबी है जिसको बहुत ज़्यादा पहचानता है या जिसके पास गोद में रहना या उसको बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है जो उसे घुमाता है या ऐसी किस कोई भी चीज़, तो जैसे ही अब वो बेबी उसको देखेगा उसकी जो एक्साइटमेंट है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी और अपने हाथ पैरों को हिलाएगा। जैसे कि अगर मम्मा जो है बेबी को नहला रही है या कोई चीज़ कर रही है मम्मा, और बेबी जो है वो नहीं करवाना चाहता है, तो वो अपने पापा को देखकर, क्योंकि उसको अपने पापा के पास अगर बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है तो अपने पापा को देखकर हाथ हिलाएगा, उधर देखेगा, मतलब ऐसे लगेगा जैसे कि बेबी आपको बुला रहा है। और ये सच है माय डियर फ्रेंड्स, बेबी के ये मोमेंट जो है एक्साइटेड मोमेंट होते हैं, जो वो जिसको जानता है उसकी तरफ अट्रैक्ट होने लगता है। माय डियर फ्रेंड्स, एक चीज़ होती है जो बेबी जो जो बेबी को नहीं जानता है या जिसके पास बेबी नहीं रहता है, कोई अनजान है, अननोन पर्सन है और वो उसके पास अचानक से आ जाता है या उसे ले लेता है, तो बेबी इसमें परेशान हो सकता है। बेबी कई बार रो भी सकता है, मतलब उसे इरिटेशन होगी, उसे अच्छा बिल्कुल भी नहीं लगेगा। अगर अब बात करते हैं बेबी के मिल्क की, अगर बेबी फार्मूला मिल्क लेता है तो वो 177 जो है एम एल मिल्क एक टाइम में ले लेता है, और जैसे कि अगर हम कहें तो 5 से 6 बार में लगाकर इतना मिल्क ले सकता है। कई बार बेबी इससे कम भी लेता है, बट ये एक जो है एवरेज है जो इतना मिल्क बेबी ले लेता है। और अगर माँ के मिल्क की बात करें, वैसे तो हम कभी भी मेज़र नहीं कर सकते हैं कि माँ का मिल्क जो है बच्चे को कितना जो है आता है और कितने से उसका जो है पेट भरता है। लेकिन अगर हम कहें तो बेबी 500 से लेकर 900 जो है एमएल तक मिल्क जो है पूरे दिन में ले लें। एंड तक my dear friends baby जो है 15 घंटे तक सो सकता है, जिसमें कि रात को वो 4 से 5 घंटे सो सकता है, जो कि बिल्कुल नॉर्मल है। और दिन में जो है 2 घंटे भी लगातार आप बेबी आराम से सो सकता है या उससे ज़्यादा भी सो सकता है। ये डिपेंड करता है कि जो बेबी का आसपास का एनवायरनमेंट कैसा है या फिर बेबी कितना कंफर्टेबल है। इसके अलावा जो है बेबी अगर दिन में ज़्यादा सोता है 4-5 घंटे, तो आपको my dear friends एक बार बेबी को ज़रूर से ज़रूर बीच में उठा के मिल्क देना है, क्योंकि बेबी अभी इतना ज़्यादा छोटा है, क्योंकि अगर इतने घंटे बेबी लगातार दिन में भी सोएगा, हाइड्रेशन है यानी कि मिल्क से ही उसको पानी मिलता है, तो उसको हाइड्रेशन की कमी हो सकती है। तो my dear friends मैं आपको रिकमेंड करूँगी कि आप एक बार बेबी को ज़रूर से ज़रूर जो है बीच में उठाकर मिल्क ज़रूर से ज़रूर दें। बेबी जो है बिल्कुल अब 3 मंथ का होने वाला है या हो गया है, तो अब आप अपने बेबी को बाहर भी घुमाने ले जा सकते हैं, जैसे कि पार्क वगैरह में बेबी को अच्छा लगता है, बेबी एंजॉय करता है, हरी हरी घासों को, हरे हरे पेड़ को देखकर बेबी को बहुत अच्छा लगता है, तो आप बेबी को अब बाहर भी ले जा सकते हैं। माय डियर फ्रेंड्स आपको सोच के हैरानी होगी, लेकिन अब बेबी जो है जैसे ही आपका बेबी 3 मंथ कंप्लीट करता कर लेगा या फिर एकदम से करने वाला है, इस बेबी को अब टेस्ट भी पहचानने लगेगा, जैसे कि मीठा, खट्टा, कड़वा, इस तरह का स्वाद भी बेबी को अब आने लगेगा। बेबी को जब भी आप मिल्क देते हैं तो बेबी को पता होगा कि वो मीठा है। और मैंने आपको यहाँ पे थर्ड मंथ, मंथ माइलस्टोन से रिलेटेड सारी बातें बता दी हैं। बहुत सारे बेबी इन चीज़ों को थोड़ा जल्दी भी कर लेते हैं, बहुत सारे बेबी जो हैं इन चीज़ों को थोड़ा लेट भी करते हैं, तो इतना कोई डरने वाली बात नहीं होती है। बच्चे अलग होते हैं, कोई मोमेंट किसी को कभी देखने को मिलती है, कोई मोमेंट किसी को थोड़े लेट देखने को मिलती है, तो ये कोई डरने वाली बात बिल्कुल भी नहीं होती है। ये जो मैंने सारी बातें बताई हैं ये एक कॉमन बातें हैं जो ज़्यादातर बच्चों में पाई जाती हैं, तो उसी के बेस पे मैंने आपको बताया है। अगर आपको मेरा वीडियो थोड़ा सा भी इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। मिलते हैं फिर से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye.